हलो फ्रेंब्स पंटों प्रेंड यह और जोड़ें लेकर रहे हैं बनाई का विडियूर आपकों मला वीडियो ॥ पसके ने टीज आमिरी वीडियो को लाइक कीजिए शब्स्क्राइब कीजिकी मिसाईब कॉपने कमेट जीओ बीचलिई फ्रेंड जीनाश्रू कीजिए आज हैं बनाने जा रही हूँ यह बाली डिजाइन यह आप काईडीगन में भी डाल सकते हैं बेबी स्वोटर में भी डाल सकते हैं और जेंस स्वोटर की डिजाइन है और मैंने यहाँ पर चार-चार फंदे उल्टे रखें हैं दोनों साइड देखें सबसे पहले चार फंदे उल्टे बुरूंगे दो तीन चार लागा आगे एक दो तीन तीन फंदे सीधे देखें एक खंदे को मैं तीन वाल लपेटूँगी एक, दो तीन देखें अब यहां पे आठ खंदे सीधे एक, दो तीन चार पाँच छे साथ आठ देखें आठ के बाद अब मैं यहां पे एक खंदे को तीन वाल लपेटूँगी एक दो तीन इस तरह से अब यहाँ पर तीन फंदे सीधे एक दो तीन वापस दागा अपने साइड यहाँ पर चार फंदे उल्टे यहाँ पर आप कम जादा भी कर सकते हैं देखिए फर्स्ट रो कम्प्लीट हो गई हमारी सेकेंड रो पर आजाईए सेकेंड रो देखिए यह चार फंदे इधर के जो उल्टे हैं उनको देखिए मैं इधर उल्टा बना लूँगी यह सारी रो उल्टी बनेगी केबल एक फंदा जो लपेटा हुआ है उसको मैं खोल देखिए इस तरह से यह मैंने खोल लिया है इसको मैं बुनूँगी नहीं जैसी उतार लूँगी उदर का भी देखिए इस तरह से बाकी बंदे उल्टे-उल्टे बंदोंगी सारा खडgesetz स्सेध साईड रॉटि पर यहां पर चार पंदे हीं हमारे उल्टे ही राएंगे है ना अब देकि इस तरह से रा रागण का एंगे जो दूटी सीधिवन आएन त Kang यह इसमें से दो सीधिई बंदे इसन को लप्यटेंगे और एक, दो, तीन, इसको लपेटने के बाद देखिए, यह जो मैं पहले लपेटा था, इस फंदे को मैं इस तरह से चार फंदों के आगे ले जाऊंगे, इन चार फंदों, देखिए, यह वाला फंदा मैं निकाल दिया है, इन फंदों के आगे इस तरह से ले लूँगी, और इस आप यह बाला खंदा में इन फंडौ के आगे लाँगी देखिए अब आप चाहेU तो इससलाई पे यहसे चाहर सीधह बनाएकट में सबस्के एक बढाने के पाद एक खंदे को में इस तरह से इसके देखिए यह मैं लपेटा इसके आगे वाला भंदा इसको में तीन वाल लपेट दूंगे इस तरह से बापकी दो भंदे सीधे बुल दूंगे और इधर चार भंदे यहाँ पर आप कम जादा भी कर सकते हैं अपने हिसाब से अलती रो में मुझी कुछ नहीं करना है केवल वही एक खंदा खोलना है है अम की पूरी रो उलती-उलती है इस तरह से खंदा को खोल लिया बुना नहीं है इसए कार लिया है देखिए ये बाला फंदा भी इस तरह से खूल लेंगे आगे फंदा भूल लेंगे देखिए अपने साइड तीन फंदे यहां पर उलते एक उतार लेती हूं चार हो जाकते हैं देखिए अब यहां पर एक फंदा सीधा भूंगे अब इसको लपेटूंगे एक, दो, तीन इस वाले फंदे को इन चार फंदों के आगे ले जाओगे देखें इसको निकाल दोगी इस तरह से इसको यहां पे ऐसे परेंभंदुख गो इस शलाई पे लेले तेंग चा इसको सीधा बुन लोगी लपटा वो पंडक इस तरह से देखें इस तरह से आ जायेगी अब देखिए ये वाला फंदा इस चाहे तो आप ऐसे भी बुल सकते हो इसको देखिए यहाँ पर बुल लिया इस तरह से और इसके बाद चार फंदे सीधे एक दो तीन चार इस तरह से देखिए इस तरह से आ गया है और यहाँ पर फंदा सीधे बुल लिया दो बापस ये फंदे उल्टे रहेंगे हमारे आजाए रॉंग साइड रॉंग साइड पर मुझे कुछ नहीं करना है उल्टा उल्टा बुनते हुए उस फंदे को केवल खोलना है बागे देखिए राइट साइड आ गया है इस तरह से दिखेगी ये अब ये फंदा ये उतार लूंगी लागा अपने साइड एक दो तेन देखिए यहाँ पर चार हो जाते हैं ये लागा आगे अब देखिए ये वाला फंदा मैंने हमें इसको लपिट लोंगे एक दो तीन वाल लपिटते हुए अब देखिए इसको मैं यहाँ लियाऊंगी इन चार फंदों के आगे एक दो तीन चार देखिए इस तरह से और ये वाले फंदे इसको लेकर इनको मैं सीधा बनाते हुए कि दो तीन चार वापास इस चंदे को सीधा ऑर देखिये यह वाले पंदे जो हैं मैं इस तरह से सीधा बनाते हुए अब देखिए यहाँ पर इस तरह से ऐसे आ जाएगा यह सबाइब आगे इन चार खंदों के आगे इसको यह si बना लेंग volontर हाइब है कर पनान measure person इस तरह से वापस एक फंदा बचा है इसको में तीन बार लपेट होगी देखिए इस तरह से भागा अपने साइड ये चार फंदे उल्टे उल्टी रो में कुछ निकलना है इससे कोई बंदा खोलते हुए जाना है इसके रहें कम्प्लीट करूँ देखिए सीधी रोपे ये चार हो जाते हैं देखिए यहां पर इस फंदे को इस तरह निकाल देंगी इन चार फंदों को इन चार इसको यहां लिए पहले बना लूँगी इस तरह से एक दो तीन चार देखिए अब इसको भी बना लेंगे देखिए अब जी जो अमने फंदे यहां से लिए थे वह सारे मैंने इस तरह से कर लिए यह फंदे सीधे बूल लेंगे लोगी है देखिए अब यह वाला फंदा इन चार फंदों के आगे लाएंगे इस तरह से इन फंदों को चार को सीधा बूल लेंगे एक दो तीन चार पूल की रो है इन फंदे सीधे बनने के बार चार फंदे यहां पे बनाएंगे और की लिए बना धिली रोख इसी तरह कंप्रीट कर लेंगा पर देखिए इस तरह स्पने हुआ इन फंदे यहां फंदे हैं यह त्रिष्ट करण़गी इस رव में याशन हो खाहरो तीन सीधे बनाने के बाए यह उत्रा है एक तो इस तरह से यह जो आठ खंदे हैं यह मारे इनकों में ट्विश्ट कर रहूंगी एक दो तीन चार देखिए अब इस तरह से यह चार खंदे इधर ले जाऊंगी इस तरह से और ये वाले फंदे मैं इस सलाई पर ले लूँगे चारो इस तरह से देखिए इसको पहले कर लेंगे इस तरह से बार लेंगे सलाई में ये देखिए इस तरह से हो जाएंगे अब देखिए इनको में इस तरह से सीधा बुन लूँगे सारे फंदे दो तीन चार पाच छेर साथ आठ देखिए इस तरह से बुन लिए हैं और ये यहाँ पर चार फंदे सीधे इस तरह से इसको रॉंग साइड एक खंदा उतार लूँगे ये उनकी सलाई पूरी जाएगी इस तरह से देखिए अब हमारी यहां फर्ष्ट रोब की तरह बनेगी यहांसे देखिए जिस तरह से मैंने फर्ष्ट रोब में बनाया था इसके बाद यह इसी तरह से स्टार्ट हो जाएगा ऐखिए यहां पे चार पंडे ङपने इस तरह से देखिए यहां पे 1,2,3 पंदे सीधे बनाने के बाद जो मैंनेूसी मैं नीचे से स्टाट दिया था वही चिज़ा में कर रही हो इसको तीन वाल लपेड़ लूँगी इस तरह से और यह आठ खंदे में सीधे बुनूँगी इधर भी आम बोई चीज करेंगे तीन खंदे सीधे और एक खंदे को तीन वाल लपेड़ते हुए बनाऊंगे यह स्टार्टिंग वाली रो आ गई है फर्स्ट रो जो हमने बनाई थी सेम वही से स्टार्ट हो गया अब यह देखिए रोंग साइड मुझे कुछ नहीं करना है रोंग साइड जो मैं बताती है आ रही हूं वही करूंगे खंदा खुलो हुए सिर्फ देखिए आ जाईए यह राइट साइड इन खंदा को अब यहां पर एक दो भंदे सीरे बनेंगे इस पुल अपएट लोंगी तीन वार अब देखिए यह वही चीज आ गई इस भंदे को मैं इन चार भंदों के आगे लाऊंगी इस तरह से इसको आगे लाई और इसको इनको पहले बन लोंगी एक दो तीन चार इसको और इस वाले खंदे को मैं यहां लाओंगे देखिए इस तरह से इसको यहां बना लिए और इन चार खंदों को बाद में बन देखिए इस तरह से और यह रपेट लूँगी इन वार यह दो खंदे सीधी बना लोगे देखिए इसी तरह से जब यह आगे पहुंचेगा यह देखिए एक में मैंने बना रखा है जब यह सारे फंदे यहां तक हो जाएंगे उसके बाद हम इसको यहां पर ट्विस्ट कर देंगे देखिए इसी तरह से इसको कम्प्लीट किया है अगर हमारा वीडियो अच्छा